50 लाख से जीरो हुई बिग बॉस की प्राइज मनी। इधर विकास ने की सरेआम सूसु। बिग बॉस सीजन 11 ने एक नई हिस्ट्री क्रिएट की है। अब तक के सीजन में ऐसा पहली बार हुआ है कि शो की विनिंग प्राइज मनी जीरो हो गई है। हाल ही में कंटेस्टेंट के बीच रॉकेट टास्क हुआ था, जिसमें सभी कंटेस्टेंट को अलार्म बजने तक उसी में बैठना था। शिल्पा अर्शी बंदगी सहित कई कंटेस्टेंट ने पहले ही टास्क छोड़ दिया, तो वही बाकी कंटेस्टेंट ने भी रात में संचालन पुनीश के सो जाने के बाद गेम के नियम तोड़े। किसी ने भी सही से परफॉर्म नहीं किया, जिसकी वजह से टास्क फेल हो गया और शो की विनिंग अमाउंट 50 लाख से घटाकर जीरो कर दी गई। अब शो जीतने वाले को विनिंग अमाउंट के तौर पर एक भी रुपए नहीं मिलेंगे। कुछ दिन पहले पुनीत शर्मा ने कैप्टनसी टास्क जीतने के लिए सबके सामने टॉयलेट कर दी थी, तो वही ऐसा ही कुछ नजारा एक बार फिर से लग्जरी टास्क में देखने को मिला। रॉकेट लग्जरी टास्क के दौरान सभी कंटेस्टेंट को अलार्म बजने तक वही बैठना था। ऐसे में विकास गुप्ता ये टास्क पूरा करना चाहते थे, इसी वजह से उन्होंने रॉकेट में ही गार्बेज बैग मंगाकर टॉयलेट करना सही समझा। टास्क के बाद बिग बॉस सभी घर वालों से दो ऐसे कंटेस्टेंट का नाम मांगेंगे जिन्होंने सबसे बुरा प्रदर्शन किया है। सभी घर वाले हिना खान और हितेन तेजवानी का नाम लेंगे, जिन्हें कालकोठरी में जाने की सजा सुनाई जाएगी। हिना और हितेन के साथ बेनाफ्शा को भी ये सजा मिलेगी। हालांकि इसकी वजह उनका आकाश ददानी के साथ बुरा बर्ताव होगा। दरअसल लड़ाई के दौरान बेनाफ्शा ने आकाश के बालों को खींचा था और साथ ही साथ उन्हें फिजिकल हर्ट भी किया था। इसी वजह से उन्हें भी ये सजा दी जाएगी।
तो देखते रहिए all India news, प्रिया की रिपोर्ट।